Hello everyone, welcome to all of you. मैं अमित सिंह एक बार सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत करता हूं Shaurya Bharat के इस ऑफिशियल चैनल हब पे। तो बच्चों, हम लोग कर रहे थे अपना डीएनए यानी कि Daily Newspaper Analysis, और आज हम लोग इसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए देखेंगे कि आज की वो प्रमुख खबरें कौन सी रही जो आपके आने वाले अपकमिंग एग्जाम से बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगी। तो चलिए उसी को डिस्कस करते हैं। और जो आज की हमारी सबसे पहली इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है हमारे लिए, वो है know about your evergreening of loans. What do you mean by this? इस टर्म से हम लोग क्या समझते हैं उसके बारे में बात करते हैं कि एवरग्रीनिंग ऑफ लोन होता क्या है बेसिकली। देखिए, इकोनॉमी का जो सेक्शन होता है हमारे यहाँ पे, जो हमारे इकोनॉमिक्स का सेक्शन होता है उसका मुख्यतः हिस्सा जो आता है वो करंट अफेयर से आता है। यानी कि इकोनॉमिक्स आपसे ऐसे नहीं पूछी जाती कि आपको इकोनॉमिक्स से कर्व्स बताने हैं, ऐसा कुछ नहीं, बट आपको करंट अफेयर से लिंक करके आपसे इकोनॉमिक्स पूछी जाती है। इकोनॉमिक्स से जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस होती है, जो भी कॉन्सेप्ट्स होते हैं, वो आपको करंट अफेयर से लिंक करके पूछे जाते हैं अक्सर, ठीक है। तो उससे पहले हमने प्रीवियस क्लास में एलआरएस के बारे में पढ़ा था, लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम के बारे में पढ़ा था, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। और आज हम लोग बात करेंगे इंडिया के बैंकिंग सिस्टम के बारे में, इंडिया के बैंकिंग सिस्टम के बारे में, जिससे यूपीएससी बहुत ही बेसिक सवाल आपसे पूछता है, रेपो रेट के बारे में, लोन्स को कैसे लिया जाता है, कैसे रिकवर किया जाता है, उन सभी के बारे में। तो उसी से जुड़ा हुआ एक टॉपिक है जो आज की पहली न्यूज़ है, जो आरबीआई कहता है you have to know about your evergreening of loans. Evergreening of loan का मतलब क्या होता है, अगर हम बेसिक स्तर से समझे कि क्या अर्थ होता है एवरग्रीनिंग ऑफ लोन्स का। सर देखिए, जब एक बोरोवर यानी कि जिसे लोन चाहिए, जिसे लोन चाहिए, एक बोरोवर सबसे पहले लोन लेने के लिए कहाँ जाता है, बैंक के पास जाता है, या बैंक उसे जो है लोन देता है। Very simple. जब बोरोवर बैंक से लोन लेता है तो वो एक एग्रीमेंट साइन करता है, और एग्रीमेंट में बताया जाता है कि भाई हर महीने की जो आपकी एवरी मंथ इंस्टॉलमेंट होगी या ईएमआई होगी या जो भी लागत होगी वो हर महीने आपके इंटरेस्ट के साथ वो पे करेगा। और एक टर्म प्लान होता है कि दो साल की ईएमआई है, चार साल की ईएमआई है, जो भी है। पर मान लीजिए कि एक बोरोवर ने ऐसा किया कि उसने एक साल ईएमआई भरी, अब उसकी ईएमआई टोटल दो साल की थी, तो उसने क्या किया, जो पुराना वाला लोन था उसको चुकाने के लिए एक और नया लोन ले लिया। आया समझ में? यानी कि एक न्यू लोन ले लिया वापस से, ताकि वो पुराने वाले जो डेब्ट है, पुराना जो डेब्ट है उसे चुका सके।
तो that is called evergreening of loan, that is called evergreening of loan. तो आप कहेंगे सर इससे बैंक को क्या फर्क पड़ा? बैंक को फर्क पड़ा, बैंक को ये फर्क पड़ा कि भविष्य में, अभी तो चलो ये एक साइकिल चलता जाएगा कि आपने एक लोन लिया, उसको चुकाने के लिए दूसरा लोन लिया, उसको चुकाने के लिए तीसरा लोन लिया, ये एकदम से पता नहीं चलता, लेकिन बाद में at the end of the cycle आपको समझ में आएगा कि बहुत सारा इंटरेस्ट आपके ऊपर यानी एक कस्टमर या बोरोवर के ऊपर आ जाएगा और वो उस कस्टमर, उस बैंक का वो लोन वो चुका नहीं पाएगा। तो दैट इज द प्रॉब्लम कि ये जो सर्कल जब चलता है तो चलते समय तो बहुत आसान है कि चलिए एक लोन खत्म करने के लिए दूसरा लोन ले लिया, उस पुराना वाला लोन क्लियर कर दिया, but all of the them सारा सडन इंटरेस्ट एक साथ जो है उस कंज्यूमर के ऊपर आएगा एंड वो उसे रीपे करने में अनेबल होगा, वो चुका नहीं पाएगा, तो सारा का सारा डेब्ट बैंक के ऊपर आ जाएगा। तो that is called evergreening of loan, जो इंडिया में बहुत ज्यादा देखने को मिलती है नाइनटीन सेंचुरी से, यानी कि 1990 के दशक के पश्चात ये घटनाएं लगातार देखने को मिलती है कि बहुत सारे कंज्यूमर जो होते हैं वो एवरग्रीनिंग ऑफ लोन्स करते हैं। ठीक है, तो देखिए सिंपल सा है कि बैंक किस तरीके से काम करेगा, आज हम वो भी समझेंगे बैंक किस तरीके से अपना प्रॉफिट कमाता है, कैसे वो लोन्स देता है, कैसे उनसे इंटरेस्ट चार्ज वसूल करता है और सब। तो बैंक सिंपल सा आपको लोन देते हैं, आपकी एक क्रेडिट लिमिट होती है। बेसिकली क्रेडिट लिमिट का मतलब होता है कि आपको कितना लोन दिया जा सकता है आपका सिबिल स्कोर्स के ऊपर, कि आपको कितना कर्ज दे सकता है बैंक आपकी इनकम के ऊपर, आपकी प्रोफाइल के ऊपर चेक करके बताया जाता है बेसिकली। ठीक है, so that is generally basically thirty percent तक लोन पेड अप होता है जो भी आपकी क्रेडिट लिमिट होती है उसके ऊपर। तो that is simple called evergreening of loan, यानी कि लोन को सदाबहार चलाना। एवरग्रीनिंग का मतलब सदाबहार। आपने एक लोन लिया, दो साल की ईएमआई की जगह आपने उसको डेढ़ साल भरा और छह महीने जो है पीछे नया एक लोन लेके क्लोज करा दिया, देन वो वापस शुरू हो गया। दैट इज कॉल्ड, ये चीज क्या हो गया, सदाबहार चलती जाएगी, एवरग्रीनिंग होती रहेगी। That is called evergreening of loan. ठीक है, चलिए हम लोग इसको और डिटेल में समझते हैं। देखिए, in December 2022 Finance Minister has informed the parliament that the bank had a bad loan worth rupees more than 10,000 crores during the last five financial year. Bad loan means कि हो सकता है कि भविष्य में, भविष्य में वह लोन वापस रिकवर करना मुश्किल हो जाएगा बैंक के लिए। तो मोर देन 10,000 करोड़, तो ये बहुत ही ज्यादा बड़ा नंबर है। ठीक है, उससे हो सकता है कि हमारी इकोनॉमी बहुत ही ज्यादा एक क्रूशियल या एक क्रिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू पे आ सकती है। तो दैट इज वाई हमें इन लोन्स के ऊपर ध्यान देना चाहिए। A bad loan is one that not had been serviced for a certain period. Service का मतलब जिसकी ईएमआई या जिसका मूलधन या जिसका ब्याज या इंटरेस्ट जो समय पे आना चाहिए था वो आ नहीं पाया। That is called the service of the loan. That is called the term called the serviced.
सर्विस ऑफ द लोन। तो वो आ नहीं पा रहा है, अब वो आ नहीं पा रहा है तो उसका असर बैंकों के ऊपर आएगा, राइट। तो हो सकता है कि जिस बैंक के परफॉर्मेंस इंडेक्स, यानी कि जिसने बहुत ज्यादा इस तरीके से लोन दिए हैं, हो सकता है उसकी परफॉर्मेंस इंडेक्स में फर्क आए, आरबीआई उसका लाइसेंस कैंसिल कर सकती है, ठीक है। सर्विसिंग क्या होता है? Servicing is a loan is paying back to the interest and a small part of the principal. यानी कि सर्विसिंग मतलब जब आप ईएमआई पे करते हो तो ईएमआई बेसिकली क्या होता है, ईएमआई आपका होता है बेसिकली प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट, आप साथ में पे करते हैं। हम ऐसा नहीं है सिर्फ इंटरेस्ट इंटरेस्ट पे करें, नहीं, आपका प्रिंसिपल का अमाउंट और साथ में आपका इंटरेस्ट का अमाउंट जो होगा आपका मंथली इंस्टॉलमेंट होकर ईएमआई भरी जाती है, that is called the service, ठीक है। Depending upon what are the agreement bank and borrower, आपने पांच साल की करा रखी है, दस साल की ईएमआई करा रखी है, ईएमआई कम करा रखी है, ज्यादा करा रखी है, अप टू यू। जितना लॉन्गर पीरियड उतना लॉन्गर इंटरेस्ट टेन्योर, ठीक है, इंटरेस्ट पीरियड भी बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। अब नाउ इसी से जुड़ा हुआ एक और की टर्म है आपके, अगर हम पीवाईक्यूज देखें तो पीवाईक्यूज में आपको लगातार इसका जिक्र देखने को मिलेगा। बैंकिंग फैसिलिटी से लगातार क्वेश्चन बनते हैं हमारे, चाहे आरबीआई का पूछेगा, चाहे आपको कमर्शियल बैंक के बारे में पूछेगा, पर आपके एग्जाम्स में ये जरूर आता है, ठीक है। तो अब हमें कुछ और चीजें समझनी है, दैट व्हाट इज डेब्ट, वो सारी चीजें हमें देखनी है। In 2009 the RBI brought out the norms that set out the categories for non performing asset and what banks must do as these bad loans age. देखिए अब यहाँ पे दो टर्म आई, बैड लोन तो हमने समझ लिया कि एक सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम तक उसका जो रिकवरी हो पा रहा है, जो सर्विस हो पा रही है वो नहीं हो पाएगी, that is called a bad loan. Now the other terms जो आज हमारे सामने आई है दैट इज दिस एनपीए। और अगर आप न्यूज़पेपर लगातार देखेंगे तो हर थोड़े दिनों में आपको एनपीए का जिक्र देखने को ही मिलेगा, particular in the economic session RBI बार बार बात करती है एनपीए के लिए, ठीक है। That what is NPA, this is a non performing asset. देखिए दो चीजें होती हैं, एक होता है एसेट, एक होता है लायबिलिटी। हम समझाते हैं एसेट और लायबिलिटी में फर्क क्या होता है। देखिए सपोज ये बैंक है, ठीक है, सपोज मैं मेरा नाम लेता हूं, दैट अमित ने मान लीजिए टेन थाउजेंड रुपीज जमा कराए, डिपॉजिट कराया मैंने, और ये मैंने क्या करा दिया, एफडी करा दी। आप सभी लोगों ने घरों में सुना होगा ना कि एफडी करा दी जाती है, ठीक है। फिक्स्ड डिपॉजिट मींस कि इसके ऊपर बैंक आपको इंटरेस्ट पे करेगी, यानी कि बैंक आपको पैसा देगी, इंटरेस्ट पे करेगी, यानी बैंक आपको पैसा दे रही है। तो ये बैंक की क्या हुई, लायबिलिटी।
बैंक की क्या हो जाती है, लायबिलिटी हो जाती है। यानी बैंक आपको पैसा दे रही है, बैंक की जेब से पैसा इंटरेस्ट के फॉर्म में जा रहा है, that is called the liability. अब आप मुझे बताइए कि बैंक अब इस दस हजार का क्या कर देगी, दस हजार रुपए मान लो श्याम को जो है वो लोन दे दिया, क्या दे दिया, लोन। और अब श्याम वहां पे इंटरेस्ट पे करेगा, तो बैंक के पास तो पैसा आ रहा है, इस केस में बैंक के पास पैसा जा रहा है, तो पैसा जब आ रहा है that is called his asset, right. कि <coughs> हमारा जो हमने डिपॉजिट किया वो एफडी जब हमने कराई तो बैंक हमें पैसा दे रहा है, that is bank's liabilities. But जब बैंक लोन अमाउंट करता है किसी बोरोवर को तो बोरोवर उसे इंटरेस्ट पे करता है, that is called his asset, that is called his asset. अब सिंपल सा बैंक कैसे काम करता है आप यहां समझ लीजिए कि बैंक बोरो करेगा, मान लीजिए आठ परसेंट की ब्याज दर से वो पैसा लेगा और हमें जो देता है वो छह परसेंट पे देता है, तो जो डिफरेंस आया टू परसेंट का वो बैंक का प्रॉफिट होता है। वेरी सिंपल, जो टू परसेंट आया वो बैंक का प्रॉफिट होता है, बैंक इससे अपने जो है खर्च वगैरह जो भी कुछ निकालती है। बट यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हो जाती है कि बैंक को तो आपको एफडी का पैसा देना ही पड़ेगा, बैंक को तो आपके एफडी का पैसा देना ही पड़ेगा, यानी कि लायबिलिटीज तो उसकी फिक्स रहेगी। अब उसका एसेट अगर टाइम से नहीं आया, यानी कि अगर श्याम ने जो है पेमेंट टाइम से नहीं किया तो that is the problem, bank को अपनी जेब से भरना पड़ सकता है, राइट। तो that is called non performing asset, यानी श्याम एक अब नॉन परफॉर्मिंग एसेट बन गया किसके लिए, बैंक के लिए। वेरी सिंपल। इसी तरीके से आपका पूरा बैंकिंग सिस्टम काम करता है, यानी कि just about giving a loan and recruiting deposit, deposit लेना, लोन देना, दैट इज द बैंक. ये ही बैंक है, यही बैंक का काम होता है। उसकी लायबिलिटी होती है कुछ और उसके क्या होते हैं, कुछ एसेट होते हैं। सिंपल आया। तो इसलिए जो पैसा पे नहीं कर पाते उसे हम लोग ये नहीं कहते नॉन परफॉर्मिंग लायबिलिटी, नहीं, लायबिलिटी तो फिक्स रहेगी। लायबिलिटी तो बैंक ने लिख के दिया है कि एफडी का छह परसेंट आपको मिलेगा तो छह परसेंट देना पड़ेगा। बट अगर श्याम पैसा नहीं भर पाता तो इसे हम लोग कहते हैं नॉन परफॉर्मिंग एसेट। क्या कहते हैं हम लोग, नॉन परफॉर्मिंग एसेट। और उसकी लायबिलिटी कभी भी एसेट से ज्यादा नहीं हो सकती, हमेशा एसेट ही ज्यादा होगा, तभी तो बैंक प्रॉफिट में चलेगा। वेरी सिंपल, ठीक है। दैट्स वाई उसे हम लोग क्या कहते हैं, नॉन परफॉर्मिंग एसेट, यानी कि उसने परफॉर्म नहीं किया। अब इसका भी एक कैलकुलेशन मेथड होता है, इसके भी वन टू थ्री फोर पोर्शंस होते हैं, बट जनरली आप समझ लीजिए द टाइम टाइम फ्रेम जो शुरू हो जाता है वो 90 टू 180 डेज होता है और मैक्सिमम 180 डेज तक होता है। यानी 180 डे के बाद उस मान लीजिए 180 दिनों तक आपने ना तो मूलधन भरा ना ब्याज भरा, कोई भी ना तो इंटरेस्ट आया ना प्रिंसिपल अमाउंट आया बैंक के पास, तो उसको हम लोग एनपीए कंसिडर कर लेते हैं, हम उसे एनपीए कंसिडर कर लेते हैं, ठीक है। देखिए according to the RBI bad loans are problem for with time there is a less and less certainty that the loans would be paid back in full.
बार बार जब हम लोग दे देते हैं पैसा तो हो सकता है शायद वो पैसा वापस ना आए। That is the problem. ये प्रॉब्लम चलती जाती है, that is basically called NPA, right? So what is non performing asset? A very simple, they are the loans for advances that are the default in the areas, ठीक है, दे वहां डिफॉल्टर्स हो जाते हैं। In other words, those are those kinds of loans whose certain or wherein the principal of interest amounts are late or have not been paid, यानी कि 180 दिन से ज्यादा का समय हो गया या फिर आपने पेड ही नहीं किया, यानी कि आपने लोन नहीं चुकाया, तो ऐसी चीज को हम लोग कहते हैं नॉन परफॉर्मिंग एसेट। जो हमने यहाँ पे पूरा समझा कि एसेट क्या होता है बैंक का, बैंक की लायबिलिटी क्या होती है, राइट। तो this is very very important news, ठीक है, समझिएगा, और आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है चीज। So how banking system works, हमने यहाँ पे समझ लिया कि बैंक कैसे काम करता है। बैंक के पास क्या आएगी, सिंपल कि एक बोरोवर होता है या एक डिपॉजिटर है। जैसे मैं हूं डिपॉजिटर, मैंने कुछ पैसा डिपॉजिट कराया दस हजार रुपए बैंक में, और बैंक ने मुझे छह परसेंट के हिसाब से एफडी का जो ब्याज दर होता है वो मुझे दे दिया। यानी कि मैंने क्या किया, सिंपल सा दस हजार रुपए जमा कराए, छह परसेंट की ब्याज दर पे बैंक मुझे पैसा दे देता है। अब उसी दस हजार को वो लोन के फॉर्म में घुमाता है किसी और कस्टमर को, और उससे जो इंटरेस्ट पे होता है वो होता है एट परसेंट। तो ये जो दो परसेंट रखता है वो बैंक अपने प्रॉफिट के रखता है, ठीक है। तो बैंक की ये वाला हिस्सा कहलाता है बैंक की लायबिलिटी, और ये वाला हिस्सा कहलाता है उसका एसेट। तो जब हम लोग एसेट चुका नहीं पाते तो हम लोग कहते हैं non performing asset, not non performing liabilities, that is called non performing asset. आया? So how banking system works, simple way में बैंकिंग सिस्टम ऐसे काम करता है। हम और भी टूल्स देखेंगे फ्यूचर में, इन द क्लासरूम सेक्शंस के अंदर हम लोग देखते हैं बेसिकली कि एफडी क्या होती है, आरडी क्या होती है, करंट अकाउंट क्या होता है, सेविंग अकाउंट क्या होता है, लोन्स को कैसे रिकवर करते हैं, कौन कौन से नॉर्म्स है बैंक के पास जिससे लोन्स को रिकवर किया जाता है, वो भी हम लोग यहाँ पे समझेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आज की दूसरी न्यूज के बारे में और पढ़ते हैं। Again this is a very important news for us because in the PYQs अगर आप देखें तो वेरी इंपॉर्टेंट आपसे लगातार पूछा जाता है गवर्नमेंट स्कीम्स के बारे में, ठीक है। सरकारी योजनाएं बहुत ही महत्वपूर्ण होती है यूपीएससी एग्जाम्स के अंदर, लगातार पूछा जाता है, चाहे आपके एनडीए, सीडीएस, एफकैट या सीएपीएफ की बात की जाए। आपसे सिंपल सा एक योजना दी जाएगी, उसके तीन चार पॉइंट लिखे होंगे और आपको जानना होगा कि वो कौन सी होंगी। आप अभी अगर आप इस पिछले साल का पेपर देखें एनडीए का, तो उसमें प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का जिक्र था, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का जिक्र था। उससे पहले प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना का जिक्र था। यानी कि योजनाएं जब भी आती है किसी तरीके की तो वो आपके एग्जाम का फेवरेट टॉपिक बनेगा, यानी कि आपको पिछले एक से दो साल में जितनी भी योजनाएं हुई हैं वो भी आपको एग्जाम में पढ़नी पड़ेगी, तभी जाके आपका वो एग्जाम में वो क्वेश्चन सॉल्व हो पाएगा। तो एक योजना अभी रिसेंटली न्यूज के अंदर चल रही है लगातार, the Odisha government announce Moghara Mo Ghara is a housing scheme. Mo Ghara is a housing scheme. तो आपके एग्जाम में करंट का सिंपल सा क्वेश्चन बन सकता है करंट अफेयर्स का, दैट मोघरा स्कीम और Mo Ghara housing scheme is associated with the which of the following states, and you having a four options. So it is from the Odisha. This is from the Odisha, right? तो सरकारी योजनाएं बड़ी महत्वपूर्ण होती है हमारे लिए, याद रखिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है। तो चलिए स्कीम्स को थोड़ा समझते हैं कि ये स्कीम हमें क्या कहना चाहती है बेसिकली यहाँ पे। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे। नाउ मोघरा, यानी नाम से आपको समझ में आ रहा है कि कुछ जो फैमिलीज है उनके यहाँ पे किसके बारे में बात की जा रही है, उनके हाउसिंग फैसिलिटीज के बारे में बात की जा रही है कि उन्हें एक अच्छा घर, एक रहने की अच्छी जगह दी जाए। ये उड़ीसा की गवर्नमेंट चाहती है और ये पूर्णतः राज्य के ऊपर है, यानी कि राज्य की स्कीम है, ठीक है। अगर नेशनल वाइड होती तो आप सभी को पता होना चाहिए कि housing facilities are comes under the state list, यानी कि हाउसिंग फैसिलिटी राज्य सूची का विषय होता है। Housing facilities comes under the state list subject, ठीक है। चलिए, this scheme will cover all such families who were left out in existing housing schemes either due to the strict eligibility criteria or insufficient allocation. यानी कि ऐसा नहीं है कि ओडिशा में पहली बार इस तरीके से स्कीम चलाई जा रही है, बहुत सालों से अलग अलग तरह की स्कीम चलाई जा रही है। तो सरकार का मानना है कि अगर किसी योजना में कि योजना का क्राइटेरिया बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट था, वो अपने आप को इस योजना के लायक साबित नहीं कर पाए, या कोई अन्य कारणों की वजह से अगर कोई फैमिली को घर अलोकेट नहीं हो पाता, तो उन सभी लोगों को मोघरा स्कीम हाउसिंग फैसिलिटी के अकॉर्डिंग आपको घर प्रोवाइड किया जाएगा, रहने की जगह दी जाएगी। Under the scheme a beneficiary can avail a housing loan up to the 3 lakh rupees. That is the key point here कि आपको जो है 3 लाख रुपए तक का लोन यहां पे मिल सकता है, राइट। तो आप कहेंगे सर इसमें कौन सी बड़ी बात है, तो बैंक भी दे देगा जो हमने पढ़ा, बट बैंक का इंटरेस्ट रेट बहुत ज्यादा होगा यहाँ पे, और बैंक से वो 3 लाख रुपए का लोन लेना बहुत मुश्किल हो जाएगा, बिकॉज आपके पास शायद हो सकता है कि वो इनकम प्रूफ ना हो, that is the problem. So सरकार दिलवा रही है तो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। 3 लाख का लोन ले सकते हैं, you can paid up to the 10 years. तो इतना लॉन्ग टाइम स्पैन क्यों? क्योंकि बेसिकली ये वो लोग हैं जिनके पास इनकम का एक पर्टिकुलर सोर्स नहीं हो पाता, दैट्स वाई उनको लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम दिया गया है कि आप शॉर्टर अमाउंट में हर महीने ईएमआई में भर के आप अपना 3 लाख का लोन यहाँ पे चुका सकते हैं, ठीक है। और आप चाहें तो जरूरी नहीं आप एक साथ 3 लाख रुपए लें, आप 1 लाख रुपए ले सकते हैं, 1.5 लाख रुपए ले सकते हैं, 2 लाख ले सकते हैं, 2.5 लाख या 3 लाख रुपए, यानी कि स्लैब्स में पैसा ले सकते हैं कि अगर आपका घर बन चुका है पर उसकी में मरम्मत करवानी है या ऐसा कुछ करना है तो आप स्लैब में पैसा ले सकते हैं, आया, that is called Mo Ghara scheme, right? Very very important आपके एग्जाम के लिए याद रखिएगा। Those having a monthly income, अब ये हर किसी को तो अलोकेशन होगा नहीं, that is the criteria for Odisha people, ठीक है, उड़ीसा के लोगों के लिए है बेसिकली यहाँ पे। तो जो हम बात करते हैं, अगर पॉलिटिक्स सेक्शन में बात करते हैं कि sir right to equality, no discrimination, ठीक है, तो वो सब चीज़ें उसका हमने बताते हैं कि जो राज्य सरकार की जो स्कीम्स होती है वो पर्टिकुलरली वहाँ के निवास के लोगों के लिए बनाई जा सकती है, ठीक है। हमने ये हम लोग ये डिस्कशन करते हैं अक्सर क्लासरूम में बच्चों के साथ कि क्या सर जब हम बात करते हैं इक्वालिटी की कि right to equality is a fundamental right, right to equality is a fundamental right, article number 14 to 18। तो जब राइट टू इक्वालिटी फंडामेंटल राइट है तो why only Odisha people get out the Mo Ghara scheme? अब नाउ अगर ओडिशा, ओडिशा की गवर्नमेंट सभी को होम फैसिलिटी प्रोवाइड करेगी तो जो उनके वनरेबल सेक्शन है जो ओडिशा में रहते हैं उनका क्या होगा, right? There is a problem. So इस तरीके की चीज़ों को हम क्लासरूम में डील करते हैं कि कैसे हम लोग उसको, इसका क्या सॉल्यूशन निकलता है, क्या गवर्नमेंट लिमिट लगा सकती है आपके फंडामेंटल राइट पे या फिर नहीं, ठीक है। चलिए, सो जिनकी मंथली इनकम पच्चीस हजार रुपये है उससे कम हो सकती है, या फिर उनको जो है हाउसिंग असिस्टेंस मान लो सत्तर हजार रुपये तक मिल सकता है उनको, तो वो सारे जो है मोघरा स्कीम के अंदर क्वालिफाइड कर जाएंगे। आपको क्वालिफाइड टर्म्स याद नहीं रखनी, बस आपको याद रखना है इसके फीचर्स जो हमने देखा, ten lakh, three lakh rupees and ten years का गैप, प्लस स्लैब में भी आप पैसा ले सकते हैं, that is the thing, right. यहाँ पे ऑब्वियसली अब सरकार क्या देगी, सरकार आपको देगी यहाँ पे क्रेडिट लिंक्ड फाइनेंस फैसिलिटी। अब देखिए ये क्या होता है sir, credit linked finance facility क्या होता है? क्रेडिट लिंक्ड फाइनेंस फैसिलिटीज का अर्थ सिंपल सा ये होता है कि सरकार, आपने जो लोन लिया उसमें सरकार आपके लिए कुछ अंशदान करेगी, क्रेडिट करेगी, सीधा अकाउंट में डाल देगी। That is called the credit linked finance assistant और फाइनेंस फैसिलिटी बेसिकली, ठीक है। तो लगभग कि आपका तीन लाख का जो लोन है उसमें सिक्सटी थाउजेंड रुपीज की सब्सिडीज जो है सरकार पे कर देगी, तो आपको बेसिकली पे करना कितना रहेगा, टू फोर्टी आपको पे करना होगा। और अगर आप वनरेबल सेक्शंस में आते हो, बहुत ही ज्यादा वनरेबल ग्रुप में आते हो, तो आपको सत्तर हजार रुपये यहाँ पे पे कर देगी, बिकॉज आपको पता है उड़ीसा के अंदर बहुत सारे वनरेबल सेक्शंस के ग्रुप्स होते हैं, PVTQ particularly vulnerable tribal group भी होते हैं वहां पे देखने को मिलते हैं, ठीक है। हमसे हम लोग कहते हैं PVTGT, particularly vulnerable tribal groups, they are found in Odisha also, ठीक है। बहुत ही ज्यादा पिछड़े हुए जो वनरेबल ग्रुप्स होते हैं उनको हम लोग पीवीटीजी का दर्जा देते हैं, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट न्यूज आज की, आज हम लोग थोड़ा और बात कर लेते हैं, जैसे हालांकि ये न्यूज़ हम लोग पहले भी कवर कर चुके हैं, बट हम लोग आज इसके फीचर्स के बारे में बात करेंगे। आप सभी को पता है द हिस्टोरिकल टर्म, और आपके एग्जाम में आने के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ होगी पार्लियामेंट। अगेन देखिए कि एग्जाम में क्या चीज़ आएगी उसको प्रेडिक्ट करना थोड़ा हमारे लिए इजी हो सकता है, क्योंकि अगर हम देखेंगे कि जब प्रेसिडेंट का इलेक्शन होता है तो उसी साल अगर आप सीडीएस का पेपर उठाएंगे, आपके सीडीएस के एग्जाम के अंदर लगभग पाँच से सात क्वेश्चन प्रेसिडेंट से रिलेटेड मिलेंगे पॉलिटी के अंदर। That is very important. Same with respect to NDA and CAPF also, कि जिस साल जो इलेक्शन होता है, मान लो लोकसभा का इलेक्शन हुआ है तो वहां पे उस साल वो इलेक्शंस के क्वेश्चंस वहां पे बनेंगे। तो अब पार्लियामेंट न्यू आया है तो आपके लिए पार्लियामेंट बहुत इंपॉर्टेंट होगा आपके exam perspective point of view से। हालांकि पार्लियामेंट में क्वेश्चन तो बनते ही हैं वैसे भी, बट पर्टिकुलरली इस सेगमेंट को बहुत ज़्यादा ध्यान देना यहाँ पे पड़ेगा। इसलिए हमने इसकी हिस्ट्री भी पढ़ी, हमने लोकसभा और राज्यसभा का भी पहले हमने जिक्र कर लिया। आज हम लोग थोड़ा इसके फीचर्स के बारे में बात करेंगे पर्टिकुलरली कि न्यू पार्लियामेंट जो है हमारा, उसके क्या सिग्निफिकेंस है, क्या फीचर्स है, किस तरीके से पुराने पार्लियामेंट से और बेहतर हो सकता है, उसको हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। तो new parliament, a new parliament, the building, the story of India told through its art craft forms. यानी कि नया जो पार्लियामेंट बना है उसमें आपने देखा होगा प्राइम मिनिस्टर ने जब इसका इनॉग्रेशन किया तो इनॉग्रेशन में प्राइम मिनिस्टर ने बहुत चीज़ें बताई कि यहाँ पे जो कालीन लाए गए वो उत्तर प्रदेश से आए, जो लकड़ी आई वो अलग जगह से आई, यहाँ पे जो राज्यसभा की जो शेप है, यहाँ पर डिज़ाइन जो है वो रोज़ के ऊपर डिपेंड करती है, बरगद का पेड़ का जिक्र किया उन्होंने, बहुत चीज़ों का जिक्र किया। तो यानी कि इंडिया के आर्ट एंड क्राफ्ट का एक मिश्रण हमें अपनी पार्लियामेंट के अंदर देखने को मिलेगा, राइट। तो चलिए उसी को जिक्र करते हैं हम यहाँ पे। A new parliament building is a state of the art facilities that was inaugurated on the 28th May. The building is located in the head of the New Delhi, is designed to the accommodation the growing need of Indian Parliament because हम अपने पार्लियामेंट को मॉडर्नाइजेशन करना चाहते हैं। हम अपने पार्लियामेंट को मॉडर्नाइजेशन करना चाहते हैं, चाहते हैं कि बेहतर तरीके से पार्लियामेंट की जो हियरिंग्स हो, लोगों को उसके वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हो, इस तरीके से पारदर्शिता लाने का हम यहाँ पे प्रयास करना चाह रहे हैं। उसके लिए हमें न्यू टेक्नोलॉजी की नीड होगी। The construction of the new parliament building was a major undertaking and it took over a two years to be completed. ठीक है, तो आपसे सिंपल सा एमसीक्यू फॉर्मेट में सिंपल सा पूछा जाता है न्यू पार्लियामेंट हाउस, और उसमें चार ऑप्शन दिए जाएंगे एंड आपको उसमें से अगर पूछा जाए कि इसको बनने में कितना समय लगा तो याद रखिएगा दो साल का यहाँ पे समय लग चुका है। इनफैक्ट इन द कोरोना में भी ये टाइम चलता रहा था। चलिए पार्लियामेंट में आप सभी जानते हैं parliament is the mixture of three things, Rajya Sabha is the upper house, lower house is the Lok Sabha and the president also, but president का खुद का भवन होता है तो वहां पे अलग चीजें होती हैं। चलिए समझते हैं हम राज्यसभा के बारे में। राज्यसभा की जो लोकेशन यहाँ पे दी गई है वो फर्स्ट फ्लोर के अंदर दी गई है। जैसे आप पार्लियामेंट सेशन के अंदर आते हो, पार्लियामेंट के अंदर आते हो तो फर्स्ट जो फ्लोर है वहीं पे आपको राज्यसभा देखने को मिलेगी। और राज्यसभा इज अ कंटिन्यूअस, हमेशा चलने वाली सभा है, हमने पढ़ा है इसके बारे में, ठीक है। सिटिंग कैपेसिटी आप सभी को पता है 250 लोगों की स्पेक्ट होती है, लेकिन यहाँ पे बैठने के लिए 384 मेंबर्स की जगह है। सर 250 लोग आते हैं राज्यसभा में तो तीन सौ चौरासी लोगों को आने की क्या जरूरत है? क्वेश्चन है ना कि सर राज्यसभा के अंदर 250 लोग होते हैं, ठीक है। अब 250 लोगों में से ऑब्वियसली 238 प्लस 12 लोग नॉमिनेट होते हैं, यानी कि 250 का क्राइटेरिया होना चाहिए। अच्छा दो चार सीटें एक्स्ट्रा रख लो, इतनी ज़्यादा एक्स्ट्रा रखने की क्या ज़रूरत है? तो समझिए यहाँ पे चीज़ों को कि 384 रखने का या ज़्यादा सीट्स रखने का कारण ये, क्योंकि अगर आपने देखा होगा कि और भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज होती है, जैसे हमारे CAG, Comptroller and Auditor General of India, Election Commission हो गया, ठीक है, ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया हो गया, या फिर आ, जितने भी अदर कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हो गए, मान चाहे यूपीएससी के मेंबर्स हो गए, चेयरपर्सन हो गए, वो सारे लोग राज्यसभा और लोकसभा में आके जवाब दे सकते हैं, सवाल पूछ सकते हैं, बट वोट नहीं दे सकते। तो यानी कि उनको भी इसकी प्रोसीडिंग सुनने का अधिकार होता है। तो इसके लिए ऑब्वियसली सीट्स तो होनी चाहिए हमारे पास, दैट्स व्हाई हियर. अब मॉडर्न एमिनिटीज है यहाँ पे, लार्ज वीडियो स्क्रीन है, साउंड सिस्टम है, translation system is very important because कभी कभी सब लोग इंग्लिश में यहाँ बात नहीं कर पाते हैं, कुछ जो सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया से आते हैं they having a problem with Hindi और अदर रीजनल लैंग्वेजेस, तो उनको इंग्लिश कंफर्टेबल होती है, दैट्स वाई यहाँ पे ट्रांसलेशन सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट होता है। डिजाइन इंस्पिरेशन है, अब यहाँ पे डिजाइन इंस्पिरेशन लिया गया है लोटस से, वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा, आपसे पूछा जाएगा, हो सकता है आपसे पूछा जाए कि राज्यसभा का पर्टिकुलर जो डिजाइन है वो याद रखिएगा वो लोटस के डिजाइन के इक्वल होता है, याद रखिएगा। ट्रेडिशनल डेकोरेशन यहाँ पे किया गया, यहाँ पे पेंटिंग्स, कैरविंग्स एंड पेंटिंग्स बहुत ही अच्छे ट्रेडिशनल वे में किया गया है, इंडियन स्टाइल को ध्यान में रख के यहाँ पे किया गया है। यानी राज्यसभा के लिए भी कि पूरे इंडिया का एसेंस हमें पार्लियामेंट में मिल जाए, पूरे इंडिया का एसेंस हमें पार्लियामेंट के अंदर मिल जाए, हमने ऐसा करने की कोशिश की है, इसलिए इसको दो साल से भी ज्यादा का समय लगा है। We have a symbolic elements, symbolic elements such as a Ashoka Chakra, Sarnath का जो अशोक चक्र है वो हमने रखा है, नेशनल एम्बलम्स ऑफ इंडिया यही रखा है हमने, ठीक है, that is the next we have a Lok Sabha. Lok Sabha में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी का ध्यान इस पर्टिकुलर चीज पे लेना चाहूंगा, and that is very much in the news recently, very hot debating topic, that is a Sengol.
This is the Sengoi. क्या होता है सर सेंगोई, क्या होती है चीज, समझिए। देखिए इसका जिक्र अगर हम देखें तो महाभारत से इसका जिक्र देखने को मिलता है और बहुत पुराना दंड है कि युधिष्ठिर, युधिष्ठिर के बारे में अगर आपने महाभारत में सुना होगा, युधिष्ठिर न्याय के लिए बड़े प्रसिद्ध थे, ठीक है, वो न्याय के लिए बहुत ज़्यादा जाने जाते थे। तो युधिष्ठिर का जब कार्यकाल था, जब वो राजा बनते हैं, तो उस समय भी ये सेंगोई या इस तरीके से राजदंड जिसे हम लोग कहते हैं, बेसिकली हिंदी में इसे हम लोग राजदंड भी आप कह सकते हो बेसिकली, ये भी यहाँ देखने को उस समय मिलता था। देन कुछ लोग कहते थे कि अशोक के समय भी और गुप्त काल के समय में भी, यानी गुप्ता टाइम ऑफ पीरियड में भी ये राजदंड देखने को मिलता था। But later on southern India part के अंदर ये फेमस होता है चोल डायनेस्टी में, ये फेमस होता है चोल डायनेस्टी के अंदर। यानी कि जब चोल साम्राज्य सदर्न इंडिया का सबसे महान साम्राज्य जब आता है, और चोल साम्राज्य हमने क्लासरूम में बहुत बार डिस्कस किया है कि चोल डायनेस्टी बहुत ही फेमस है अपने राजाओं के लिए, ठीक है, बहुत बड़े बड़े मंदिरों का निर्माण जो उन्होंने किया उसके लिए। साथ ही में जो आज भारत के अंदर ग्राम व्यवस्था या ग्राम पंचायती व्यवस्था देखने को मिलती है, स्वशासन, सेल्फ गवर्नमेंट, ये आपके यूपीएससी में लगातार पूछा जाता है, सेल्फ गवर्नमेंट, वो भी चोल डायनेस्टी की ही देन है। तो उस जमाने में राजा जो है बेसिकली ये सेंगोई का यूज करा करते थे, अपने पास रखते थे, यानी कि वो एक राजदंड की निशानी हुआ करता था कि राजा के पास जब आओगे तो आपको न्याय मिलेगा। तो चोल डायनेस्टी यानी साउथ इंडिया की ये बहुत ही ये स्पेशल फीचर हुआ करता था उस समय के राजाओं का, ठीक है। तो दैट इज सेंगोई। जब भारत आजाद होता है इन 1947, तो प्राइम मिनिस्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू के पास भी उनको भी ये सेंगोई दी जाती है, ठीक है, जो आज भी उत्तर प्रदेश के अंदर है बेसिकली, ठीक है। तो फाइव फीट लॉन्ग ये सेंगोई है जो सोल, जो गोल्ड प्लेटेड है, और इस गोल्ड प्लेटेड होने के साथ ऊपर की तरफ नंदी है बेसिकली। नंदी आप सभी लोग जानते हैं, जो भगवान शिव के सबसे बड़े भक्तों में से एक माने जाते हैं नंदी जी। तो उनकी फोटो यहाँ पे, उनकी आकृति यहाँ लगाई गई है। यहाँ पे इनकी आकृति लगाने का आशय यह है क्योंकि नंदी भी याद रखिएगा राजदंड के लिए जाने जाते हैं, न्याय के प्रतीक होते हैं नंदी भी, ठीक है, जस्टिस के प्रतीक होते हैं, न्याय के प्रतीक होते हैं बेसिकली। आया तो that's why this is a very symbolic Sengoi. इसको लेके भी बहुत डिबेट है कि इस तरीके से सेकुलरिज्म ये वो, बट हमें ये this is a part of Indian culture, so that's why इसका यूज अभी इसमें पार्लियामेंट में किया गया। एंड पार्लियामेंट में जहाँ पे स्पीकर बैठते हैं, जहाँ स्पीकर बैठते हैं उसके पास में ही जस्ट इस तरीके से प्राइम मिनिस्टर ने इसको यहाँ पे लगाया, राइट। तो this is very important, exam में हो सकता है ये सेंगोई आपसे पूछा जाए। चलिए अब हम बात करते हैं यहाँ पे वापस कैपेसिटी की बात करते हैं लोकसभा की। तो capacity is this additional one two seven two total joint session जब हो जाता है, मान लीजिए हमने, हम जानते हैं कि जॉइंट सेशन होता है लोकसभा का और राज्यसभा का, जॉइंट सेशन होता है आर्टिकल 108 के अकॉर्डिंग। कौन सा आर्टिकल?
आर्टिकल 108 के अकॉर्डिंग होता है। हम सभी को पता है आर्टिकल 108 के जॉइंट सेशन होता है हमारा। तो जॉइंट सेशन जब होता है तो आपको याद रखना है कि जॉइंट सेशन को बुलाता है प्रेसिडेंट, होती है लोकसभा में, और उसका हेड जो होता है उस समय वो होता है हमारा speaker of the Lok Sabha. That is very very important for your exam. अगर आपसे पूछा जाए कि जॉइंट सेशन कौन प्रिस्क्राइब करता है, कौन बुलाता है, और अगर आपने वहां पे लोकसभा कर दिया तो आपका जवाब गलत हो जाएगा। प्रेसिडेंट बुलाएगा, because but president is not a presiding officer, president is not a presiding officer of the parliament, right? He is the member of the parliament, एक पर्टिकुलर ऑर्गन है पार्लियामेंट का, but he is not the presiding officer, he is not a speaker, he is not a chairperson of Rajya Sabha और समथिंग लाइक दैट, राइट? तो याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट होता है 108। सो जॉइंट सेशन के समय 108 के समय सीट्स बढ़ जाएंगी, राज्यसभा के भी लोग आएंगे, लोकसभा के भी लोग आएंगे, तो उसमें कैपेसिटी हमें ज्यादा चाहिए होगी। We have a design, obviously design fashion में हम देखें तो सैंडस्टोन वॉल्स है, मार्बल्स है यहाँ पे जो राजस्थान से आए हैं बेसिकली, मुराल पेंटिंग्स है, बहुत सारी हिस्टोरिकल चीजें यहाँ पे की गई है, वो भी आपको याद रखना है। इंस्पिरेशन अगर हम बात किया जाए तो यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे पिकॉक, यानी कि राहुल मंडोदा, हेलो राहुल बेटा, तो याद रखिएगा नई जो लोकसभा बनी है वो पिकॉक के इस डिजाइन और शेप के अंदर देखने को बनी है। और राज्यसभा की हमने पर्टिकुलर बात की तो राज्यसभा बनी है लोटस यानी कि कमल के फूल के ऊपर आधारित, राइट। मॉडर्न फैसिलिटीज वहीं पे भी वही फैसिलिटीज है, ट्रांसलेशन सिस्टम है, वोटिंग सिस्टम है यहाँ पे, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सिस्टम है। पहले हमने वोटिंग सिस्टम में पढ़ा था कि वोटिंग सिस्टम किस तरीके से पेपर के ऊपर वोटिंग हुआ करती थी, बट अब जो है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग सिस्टम भी यहाँ पे आपके लिए अवेलेबल होता है। Security features, we know that CCTV cameras and all, why metal detector और इस तरीके से सिक्योरिटी क्यों, क्योंकि आप सभी को पता है कि पार्लियामेंट पे एक बार अटैक हो चुका है, दैट्स वाई पार्लियामेंट के ऊपर हाई सिक्योरिटी अलर्ट करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। सो, लोकसभा के बारे में हम सभी को पता है, लोकसभा लोअर हाउस होता है हमारा, यानी जहां पे लोगों से डायरेक्ट चुन के प्रतिनिधि पहुंचते हैं वहां पे मोस्टली प्राइम मिनिस्टर भी लोकसभा से ही होते हैं, ठीक है। जो करंट स्ट्रेंथ 543 है, और हमने बता दिया था कि पहले जो दो लोग नॉमिनेटेड होते थे वो नॉमिनेशन अब बंद हो चुका है एंग्लो इंडियन का, यानी कि एंग्लो इंडियन समुदाय के लोगों का नॉमिनेशन अब नहीं होता under the article 104 constitution amendment act. 104वें संवैधानिक संशोधन अधिनियम यानी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के अकॉर्डिंग दो लोग पहले एंग्लो इंडियन समुदाय से कहां चुने जाते थे, लोकसभा के अंदर, पर अब ये पर्टिकुलर चीजें बंद हो चुकी हैं, राइट, क्योंकि अब एंग्लो इंडियंस इंडिया में नहीं है। Lok Sabha exercise the more money power in the money matters, यानी कि जब मनी बिल आता है, यानी आर्टिकल 110 में आया, हमने क्लासरूम में बहुत बार डिस्कस किया मनी बिल के बारे में। तो मनी बिल आर्टिकल 110 के अकॉर्डिंग जब लोकसभा में रखा जाता है तो बहुत सिंपल सा होता है कि उसके अकॉर्डिंग राज्यसभा की पावर बहुत लिमिटेड होती है। लोकसभा से जब वो बिल पास हो जाता है तो राज्यसभा में जाता है, तो राज्यसभा के पास बेसिकली सिर्फ 14 डेज का टाइम होता है। तो 14 डेज के टाइम में या तो वो साइन कर दे या रिजेक्ट कर दे, यही पावर होती है सिर्फ राज्यसभा के पास। लोकसभा के पास ज्यादा पावर होती है, राइट। तो ये आपको पता होना चाहिए, Rajya Sabha can not reject that money bill, is very important. Now जो आज हमने न्यूज पढ़ी उनके ऊपर बेस्ड वापस कुछ क्वेश्चंस हैं, उस क्वेश्चंस को हम लोग डील करते हैं फटाफट। What do you mean by the non performing asset NPA? Rahul आप अभी आए हो बेटा, तो आप है ना वापस एक बार वीडियो पूरा देखोगे तो आपको एक टॉपिक समझ में आ जाएगा। What is NPA? What is non performing asset of Indian commercial banks? See, non performing asset का मतलब ये होता है कि, कि एक बोरोवर है जिसने क्या लिया है, बेसिकली लोन लिया है, और लोन अगर वो वापस चुका ना पाए इंटरेस्ट के साथ, लोन जैसे मानो मैंने बैंक से लोन लिया और मैं लोन ना चुका पाऊं, तो वो क्या बन जाता है, NPA, non performing asset, right. तो वेरी इंपॉर्टेंट, एनपीए का अर्थ क्या होता है? क्या बिल्डिंग एंड लैंड होता है, loans not repaid with the spiritual time, government security और कैश होल्डिंग। तो भी इसका यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा कि एनपीए मीन सिंपल सा नॉन परफॉर्मिंग एसेट, यानी कि जो इंसान बैंक के पैसों को वापस ना लौटा पाए, right. Next, what is the full form of NPA? अभी हमने देखा NPA means non performing asset, यानी कि जो इंसान बैंक के पैसों को वापस ना लौटा पाए वह बैंक के लिए नॉन परफॉर्मिंग एसेट बन जाता है। जिसने परफॉर्म नहीं किया, जिसने बैंक का पैसा वापस नहीं लौटाया, एनपीए कहलाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, वेरी इंपॉर्टेंट, ये तो अभी का क्वेश्चन था। What flower inspired by the design of the Rajya Sabha? Rajya Sabha का डिजाइन, न्यू पार्लियामेंट हाउस का डिजाइन किससे प्रेरित है? लोटस से प्रेरित है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, same with respect of this question, what eco friendly practices are incorporated into the design of the new parliament house? New parliament house को अगर ध्यान से देखिए हम लोग यहाँ पे कि न्यू पार्लियामेंट हाउस में कौन कौन सी चीजें यहाँ पे ध्यान में दी गई है, तो ऑप्शन है green construction material, rain water harvesting, solar power generation system और ऑल ऑफ द अबव। तो याद रखिएगा कि न्यू पार्लियामेंट हाउस में सभी चीजों का ध्यान रखा गया है, ग्रीन कंस्ट्रक्शन का ध्यान रखा गया है और साथ में ध्यान रखा गया है एफिशिएंसी का, जिसमें 40% बिजली की बचत हो जाएगी, एफिशिएंसी हमने बढ़ाई है यहाँ पे। साथ में ऑब्वियसली रेन वाटर हार्वेस्टिंग का ध्यान तो रखना ही पड़ेगा। जब हम लोग, जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पूरी दुनिया को या पूरे इंडिया को रेन वाटर हार्वेस्टिंग का महत्व समझाती है तो अपने पार्लियामेंट के अंदर तो वो काम करेगी, right. So this is the right option.
चलिए इस सेशन को ये समाप्त करते हैं। कल हम लोग फिर इसी समय यानी सुबह साढ़े नौ बजे से दस पंद्रह तक अपनी करंट अफेयर्स की क्लास को चलाएंगे और आज की जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होगी कल हम लोग अपने एग्जाम में देख के लिए, जैसे यूपीएससी के चाहे एनडीए की बात की जाए, सीडीएस की बात की जाए, सीएपीएफ की बात की जाए, वो सब इंपॉर्टेंट न्यूज़ हम लोग कल देखेंगे। तो आज हमारे वापस फटाफट देख लेते हैं। हमने आज की पार्लियामेंट का जिक्र किया है यहाँ पे। पार्लियामेंट के बाद हमने उड़ीसा की जो नई स्कीम आई है मो घरो स्कीम, कौन सी स्कीम? मो घरा स्कीम की नई स्कीम लॉन्च हुई है उड़ीसा के अंदर, जो हमारे एग्जाम से लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम आपसे सीधा पूछा जा सकता है मोगरा स्कीम कौन से राज्य की है। एंड ये हमने आज का बैंकिंग सिस्टम पढ़ा कि बैंकिंग किस तरीके से काम करता है, वो भी हमने देखा यहाँ पे। एंड एवरग्रीनिंग ऑफ लोन्स देखा। तो वापस क्लास को जरूर रिवीजन कीजिएगा। कल हम लोग फिर इसी समय अवेलेबल होंगे यहाँ पे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।